हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Acidity की। हम जानेंगे इसकी Homeopathic medicine, इसे आम भाषा में अम्ल बनना या फिर खट्टी डकारें आना भी कहते हैं। तो हम अपनी वीडियो में आपको सिम्टम वाइज मेडिसिन बताते हैं, क्योंकि बिना सिम्टम जाने आप किसी भी बीमारी को ठीक नहीं कर सकते और आपको सिम्टम के अकॉर्डिंग ही मेडिसिन लेनी चाहिए। तो हम जान लेते हैं कि इसके लिए कौन-कौन सी मेडिसिन है। आपको अपने सिम्टम से मेडिसिन को मैच करना है और आपको वही मेडिसिन लेनी है। तो यहाँ पे पहली मेडिसिन है एसिड सल्फ। इसका सिम्टम है excess of H C L, burning in the food pipe, nausea and chilly feeling, यानी कि अम्ल ज़्यादा बने और हमारे खाने के नली में जलन हो, साथ में जी मिचलाए और ठंड लगे, तो आपको एसिड सल्फ की थर्टी पोटेंसी में मेडिसिन ले लेनी है, आपको इससे आराम मिल जाएगा। इसके बाद अगली मेडिसिन है अर्जेंटम नाइट्रिकम। इसके सिम्टम है from nervous anticipation of coming events, यानी कि ऐसा कोई भी इवेंट जो कि आने वाला हो, जैसे कि आपका एग्ज़ाम या फिर आपको कहीं जाना हो और उससे पहले आपके अम्ल बनने लगे या फिर खट्टी डकार आने लगे, तो उस अवस्था में आपको अर्जेंटम नाइट्रिकम मेडिसिन लेनी है और आपको इसकी थर्टी पोटेंसी लेनी है, इससे आपको आराम मिल जाएगा। इसके बाद है थर्ड मेडिसिन पल्सेटिला। इसके सिम्टम है gastric complaints after taking rich fatty food, less और नो थ्रस्ट, यानी कि यदि आप कोई फैट रिच खाना खाते हैं, यानी कि ऐसा खाना जिसमें बहुत ज़्यादा फैट होता है उसे खाते हैं और आपको बिल्कुल प्यास ना लगे, तो ऐसी कंडीशन में आपको पल्सेटिला मेडिसिन लेनी है, इससे आपको आराम मिलेगा। देन इसके बाद है आयरिस वी मेडिसिन। इसके सिम्टम है hyper acidity, sour and bitter belching, यानी कि आपके अम्ल ज़्यादा बने और साथ में आपको खट्टी डकारें आएँ, तो ऐसी कंडीशन में आपको आयरिस वी की थर्टी पोटेंसी में मेडिसिन लेनी है। देन इसके बाद है कार्बोवेज मेडिसिन। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। इसके सिम्टम है with offensive flatulence, better after discharge of gas और इरुकेशन, यानी कि आपको बदबूदार gas पास हो और आपको gas पास करने के बाद आराम मिले या अच्छा महसूस हो, तो आपको कार्बोवेज की थर्टी पोटेंसी में मेडिसिन ले लेनी है। देन इसके बाद है एंटिम क्रूड। इसके सिम्टम्स हैं constant belching, tongue thickly white coated, desire for acid pickles etcetera, यानी कि आपको लगातार डकारें आएँ और आपकी जीभ बिल्कुल सफ़ेद हो और आपको एसिड या अचार खाने का मन करे, तो आपको एंटिम क्रूड मेडिसिन की टू हंड्रेड पोटेंसी ले लेनी है, इससे आपको आराम मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ मेडिसिन और हैं जो कि आप सिम्टम वाइज ले सकते हैं, जैसे कि एनाकार्डियम, लाइकोपोडियम, चाइना। तो यहाँ पे हमने बात करी है Acidity की कुछ मेडिसिन जो कि अक्सर पेशेंट को दी जाती हैं और इनसे आपको आराम मिल जाता है। धन्यवाद।